नमस्कार में सुरेश कुमार, सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले तो आज हम बात करेंगे जो आंगरवाडी वर्कर्स के लिए एक गुड न्यूस है और वे जे न्यूस है कि जो आंगरवाडी वर्कर्स और हल्पर्स जम्मू कश्मीर की हैं उनका जो हॉन्रेरियम है वो रिलीज हो चुका है जी हां जो आंगरवाडी वर्कर्स जे एंड के की हैं उनका जो आंगनवाडी वरकर्स और हेलपर्स जम्मू कश्मीर की हैं उनका जो होनुरेरियम है वो रिलीज हो चुका है तो जहां पे जो लैटर है गौर्मेंट आफ जम्मू और कश्मीर Mission Directorate portion J&K तो District Program Officers All इसमें जो जो जे 20 का ही है 20 December 2023 का लैटर है इसमें है Release of Funds for Honorarium आगनवाडी वरकर्स और आगनवाडी हेलपर्स थ्रूपीफमस मोड तो जहां पे जो जो लैटर गया है जे जितने भी District Program Officers है उनको क्या है कि जो honorarium है आगनवाडी वरकर्स का और आगनवाडी हेलपर्स का उसके जो funds है वो रिलीज कर दिये गे हैं तो जहां पे इस Sir Oblique Madam kindly refer to the subject cited above in this connection it is intimated that funds to the tune of Rs. 138,22,88,850 only have been released obligated into the zero balance accounts ICDS General of Concern Districts for further transfer of funds into zero balance accounts of panchayats municipality wards of your districts under object had honorarium to आगनवाडी वरकर्स as per detail given in annexure 1 and as per following district wise breakup तो इसमें जे बताया गया है कि जो कितने 138,22,88,850 जो रुपे हैं दवारा से repeat करेंगे 138,22,88,850 जो रुपे हैं वो release हुए हैं किनके zero balance account जो ICDS General जो district program officers के account में हैं और उन्हें कहा गया है कि further जो municipality के accounts हैं जो panchayats के account हैं उन में जे transfer किया जाए ताकि जे जो amount है जे आंगनवडी workers के account तक पहुंच सके सके through dbt mode तो इसमें अलग-अलग districts के दियेगे हैं district wise जो है और funds released from June 2023 to December 2023 तो इसमें जितनी वी जो December 2023 कहने का मतलब कि June से मै तक जो मैं 2023 तक जो आंगनवडी workers और helpers का honorarium जो था वो आलड़ी clear था तो बीट में उसके बाद June, July, August, September, October, November और December कहने का मतलब कि इस मन्त को include करके जो 7 महिने की pendency बनती थी वो पूरे का पूरा जो honorarium है वो release हो चुका है from the Office of Mission Directorate Jammu and Kashmir तो इसमें अलग-अलग district का bifurcate किया गया है तो इस पर का total जो 7 महिने बनती है जहां पर फर्दर लिखा है कि deputy director sir की stamp है तो जहां पर लिखा I am directed to request you to ensure the timely release of honorarium to आंगनवडी workers and आंगनवडी helpers through PFMS mode and submit the utilization certificate of the same within 15 days to the directorate जे कहा गया है कि 15 दिन के अंदर अंदर जो है जे utilize होने चाहिए funds और जे जो पैसा है जे आंगनवडी workers और आंगनवडी helpers के account में पहुँचना चाहिए तो इसमें अब आपके mind में आ रहा होगा कि कितने पैसे आंगनवडी worker के account में जाएंगे और कितने helpers के क्योंकि जे जून से लेके दिसमबर तक total 7 महीने बनते हैं इसलिए जो आंगनवडी workers के जो हनुररियम कितना आया है total 7 महीनों का है आपको पता है कि एक महीने का जो share है total जो हनुररियम है वो 5100 है कुझा 100 रुपे है और जो 7 महीने का हो जाएगा 35,700 रुपे जो आंगनवडी workers के लिए कितना होगा 35,700 रुपे आएंगे और आंगनवाडी helpers के भी साथ महिने के हैं आपको पते ही है कि एक महिने का जो आंगनवाडी helper का honorarium है वो है 2550 रुपे 2550 रुपीज और साथ महिने का हो जाएगा 17,850 रुपीज कहने के वहले 17,850 रुपीज जो है आगनवाडी helper के account में जाएगा एक वर दवारा से repeat करूँगा जो आगनवाडी worker के account में कितना पैसा जाएगा 35,700 रुपीज और आगनवाडी helpers को 17,850 रुपीज इसके साथ ही जो दिसंबर तक दिसंबर 2023 तक जो आगनवाडी workers और helpers का जो honorarium है honorarium है वो clear हो जाएगा तो क्योंकि पहले जो आगनवाडी workers पूछती भी रहती थी तो हमने आपको वीडियो में बताया था कि जो दिसंबर मन्त के ending तक आपके account में पैसा पहुँच जाएगा तो आज के लिए इतना ही था धन्यवाद